असलाम अलेकूं वीवर इस वीडियो में हमने डिसकस करना है कि आपने की इस तरह से जो अपनी Amazon के inventory है उसको remove करना ठीक है यह वह वाली inventory होती है कि जो आप Amazon पे भीजते हैं उसके बाद या तो वह प्रोड़ी टांस होते हैं या फिर वह inventory जो फुल फिलेबल नहीं होती है तो यह वाली inventory वह inventory होती है ठीक है तो पिर Amazon क्या करता है कि अगर आप इसे inventory को remove नहीं करते हैं तो अगर आप चाहते हैं कि यह वाली inventory आपके घर पे शिप हो जाए तो आपने उसको किस तरह से होगी उसको remove करवा लेने ठीक है ताकि वह आपके अपने personal use में आ सके वरना Amazon क्या करेगा उसको waste कर देगा तो यह आपके सामने Amazon seller center open है यहां पे manage inventory के tab क्या हो तो यह देखे पहला दूसरे manage inventory इस पर क्लिक करो जब आप इस पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने इस तरह का क्या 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 है अब यहां पर कह रहा है return address add करो ठीक है यह यहां से liquidate कर दो यह लिक्विडियशन कर वालगा है मगवां से ठीक है रिकावर वैडियों इलीव इन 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 इस पार किया थीड़ाइशन अटिक है वह कहाद आप इसको लिक्विडियट कर वान चाह रहे है तो वह पर चैद इन पर स्ट्रेंट इसका एबरेश एलिंग प्राइस और अपना इसको डिसकाउंट हो जाएगा अगर आप इसको डिनेट करना चाहरे हैं रिटर्न तो डिनेट नवांडिती के इनवांडिती चैरिटी आम यहां पर जोब कि इनवांडिती को स्कुछ एटिस कर देगा तो इसको लिक्विडिट भी करने के बाई यहां पर कितने इनवांडिती करवा लेना है तो इस तरह से आपने क्या करना है जो अपर के इनवांट्री है उसको अपनी जो मूव करवा लेना है लिक्विडिट करवा लेना है तो इस तरह से आप अपनी अपनी अमज़ों एक इनवांट्री लिक्विडिट करवा सेक्टर था कि जो आपको इसके चाहती जार वो भी न लगे और आपकी जो वो स्टॉर्क वो आपके खर पहुंच जाए